Hey, welcome back to the channel one. I hope you guys are doing absolutely fine. एक टाइम ऐसा था मेरी लाइफ में जब मेरे 10 से भी ज्यादा अच्छे दोस्त थे, लेकिन अभी की अगर मैं बात करूं तो मेरा एक भी दोस्त नहीं है। अब आप लोग ये सुनकर ये चीज जरूर बोलोगे, ए BIN ZAID भाई नूब है क्या, एक भी दोस्त नहीं है, ऐसा किसके साथ होता है भाई? और मैं बोलूंगा आज से कुछ टाइम पहले मेरी लाइफ में एक ऐसा इंसिडेंट हुआ था जिसके बाद मेरे को अपने हर एक दोस्त की नफरत हो गई, और सिर्फ मुझे ही नहीं मेरे घर वालों को भी मेरे सारे दोस्तों की नफरत है। तो आज की स्टोरी बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा प्लीज भाई लोग आज कर देना।
The dust and clear my throat.
तो ये कहानी है आज से करीबन एक दो साल पहले की, और जो लोग यहाँ पे पहले से मुझे जानते होंगे उनको ये चीज पता होगा कि मैं हर साल गर्मियों में एक दो हफ्तों के लिए गायब हो जाता हूँ, मतलब एकदम इंटरनेट से ब्रेक लेता हूँ और पहाड़ों में घूमने चला जाता हूँ। और ऐसे ही एक दिन दो साल पहले मेरे आलसी कजन का कॉल आता है। वो उस टाइम पे दुबई में काम करता था और बहुत सालों से घर नहीं आया था। तो उसने मेरे को बोला उसको ऑफिस में छुट्टी मिली है और वो फाइनली घर आ रहा है। ये सुनकर मैं बहुत एक्साइटेड हुआ क्योंकि मैं बहुत सालों से उससे मिला नहीं था। लेकिन उसने मेरे को बोला वो घर आएगा तो हम लोग सात दिन के लिए ट्रैकिंग पे जाएंगे। लेकिन उस टाइम पे यहाँ का मौसम बहुत खराब था और पूरा महीना सिर्फ बारिश ही होने वाली थी। तो मैंने उसको बोला भाई इस महीना पूरी बारिश होने वाली है तो पहाड़ों पे जाना पॉसिबल नहीं है। और ये सुनकर उसका मूड बहुत खराब हो गया और उसने कहा वो फिर नहीं आएगा। उसकी ये बात सुनकर मैं उसको झूठ बोलने के लिए मजबूर हो गया और मैंने उसको बोला तो आजा हम लोग जरूर जाएंगे। कुछ दिन बाद वो घर आया और आते ही शुरू हो गया, चलना भाई कल ट्रैकिंग के लिए निकलते। मैंने कहा थम जा भाई, हर जगह बहुत बारिश हो रही है, हम लोग अगले महीने चलते। तो उसने कहा उसकी बस इस महीने के लिए छुट्टी है और अगले महीने उसको वापस जाना है। और फिर ना चाहते हुए भी मुझे उसकी ये बात माननी पड़ी। लेकिन ये मेरी जिंदगी का सबसे खराब डिसीजन होगा, मैंने कभी सोचा भी नहीं था। मैंने अपने भाई को बोला, सारे कजन्स को बोला, कॉलोनी के फ्रेंड्स को बोला और अपने BESTFRIEND को भी बोला, और कुल मिलाकर दस लोग इस ट्रिप के लिए तैयार हो गए। और ट्रैकिंग के लिए जो जगह डिसाइड हुई उसका नाम है केजीएल, मतलब कश्मीर ग्रेट लेक्स ट्रैक। आप गूगल पे भी चेक कर सकते हो, ये कश्मीर की सबसे ब्यूटीफुल जगह है। ये जो ट्रैक था ये बहुत लंबा चौड़ा था और इसमें छह दिन लगते थे और इसमें हमें साठ किलोमीटर एकदम पहाड़ों से चलना था। और पूरे ट्रैक पे ना फोन नेटवर्क आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगा। हम दस लोगों में से इससे पहले सिर्फ मेरे भाई वहां पे गए थे, बाकियों को कुछ भी नहीं पता थी। तो उन्होंने सारी जरूरी चीजें तैयार कराई और कुछ दिन बाद हम लोग उस ट्रैक के लिए निकल गए। और अभी ना हम लोगों ने वो ट्रैक शुरू भी नहीं किया था, मतलब हम लोग अभी गाड़ी से ही उतरे थे और अब ट्रैक शुरू करने वाले थे। तो बारिश इतनी ज्यादा शुरू हो गई ना कि पहाड़ से मिट्टी उतरने लग गई और हमारा जो घोड़े वाला था ना, जो हमारा सामान ऊपर तक लेने वाले थे, उन्होंने भी मना कर दिया। कसम से ना बारिश इतनी ज्यादा हो रही थी ना कि मैं डर गया। लेकिन मेरे उस कमीने कजन को घंटा फर्क नहीं पड़ रहा था। उसने उन घोड़े वालों को बोला कि मैं तुम्हें इस ट्रिप के डबल पैसे दूंगा, तो चलो। छह दिन का ट्रिप था और ऑलरेडी घोड़े वाले बहुत पैसे ले रहे थे और डबल की तो बात सुनकर वो एकदम तैयार हो गए। उतनी खतरनाक बारिश देखकर कोई भी नहीं जाना चाहता था। लेकिन मेरे उस कमीने कज़न ने सबको मोटिवेट किया और हम लोगों ने बारिश में अपना ट्रैक शुरू किया। सभी एकदम रेनकोट्स वगैरह लगाकर एकदम तैयार हो गए। घोड़े वाले भैया हमारा सारा सामान उठाकर हमसे आगे निकल गए और हम उनके पीछे पीछे चलने लग गए। और थोड़े टाइम में वो हमसे बहुत आगे निकल गए क्योंकि उनको वहाँ पे जल्दी पहुँच के टेंट भी लगाना था। लेकिन बारिश की वजह से हम सभी इतना ज़्यादा स्लो हो गए कि जिस ट्रैक पे सात घंटे लगने थे, वहाँ हमें दस घंटे से भी ज़्यादा हो गया था। और अब इतने टाइम तक बारिश में चलने से हमारे रेनकोट के अंदर भी पानी जा रहा था। देखते ही देखते अंधेरा हो गया और ठंड इतनी ज़्यादा बढ़ गई ना कि सभी लोग अब उस कज़न को ही गालियाँ निकाल रहे थे। सभी उसको ब्लेम कर रहे थे कि ये सब तेरी वजह से ही हुआ और वो बेचारा भी चुपचाप सुन रहा था। ऊपर से वो कज़न इतना आलसी था ना, वो इतना ज़्यादा थक चुका था उसका बैग भी मुझे लगाकर था। और अब दो बैग्स उठाकर मैं भी बहुत थक चुका था। देखते ही देखते अंधेरा इतना बढ़ गया कि अब टॉर्च के बगैर सामने वाला बंदा भी नहीं दिख रहा था। तभी भाई ने बोला कि आप 10-15 मिनट ही लगेंगे और हम पहुँच जाएँगे। ये सुनकर मेरे को थोड़ी राहत मिली और मैंने सोचा थोड़ा रेस्ट करता हूँ। मैं वहीं पे पत्थर पे बैठ गया और मैंने सबको बोला थोड़ा रेस्ट करते रुक जाओ। लेकिन उन लोगों ने बारिश की वजह से मेरी बात सुनी नहीं और वह आगे चलते गए। पाँच छह मिनट रेस्ट करके मैं उठा और सीधा उसी रास्ते पे चलता गया। मेरे सामने कोई था नहीं तो मैंने उनको बुलाया, लेकिन किसी ने सुना नहीं। सच बोलूँ तो मैंने इस बात को ज़्यादा माइंड किया नहीं, क्योंकि भाई ने बोला था दस पंद्रह मिनट ही लगेंगे तो मैं भी सीधा चलता गया। लेकिन अब चलते चलते मेरे को बीस मिनट भी हो गए थे और सामने मेरे को कोई नहीं मिल रहा था। ये देखकर मैं टेंशन में आ गया और मैं चिल्लाने लग गया, लेकिन किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। मैं फिर से आगे चलता गया और बाई को बुलाते गया, लेकिन वहाँ से कोई जवाब नहीं आया। और तभी बारिश इतनी ज़्यादा बढ़ गई ना कि कसम से ना सिर से लेकर पैर तक कोई भी हिस्सा सूखा नहीं था। मेरी पूरी बॉडी एकदम गीली हो चुकी थी और इस चीज़ की वजह से मेरे को बहुत ठंड लग रही थी। अब बस इमेजिन करके देखो, ना कोई बंदा ना कोई बंदे की जात, ऊपर आसमान और नीचे आप, मतलब आगे पीछे ना कोई भी नहीं था, एकदम जंगल और आप किसी माउंटेन के साइड से चल रहे हो। मेरी ना कसम से सोच कर ही वाट लग गई थी। अब जब मैं आगे चलता गया और कोई मेरे को मिला नहीं तो मैं वापस पीछे चलने लग गया और मैं एकदम पूरे रास्ते अंधेरे में चिल्लाते गया, लेकिन किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। ये करते करते आठ बजे से ग्यारह बज चुके थे और अभी ना मैं श्योर था कि मैं ठंड से मर जाऊँगा। तो मैं तभी एक पत्थर के पास बैठा और मैंने अपना टॉर्च ऑन रखा और मैंने अपने कज़न का और अपना बैग खोला और अपने सिर पे रखा। सिर पे रखा मतलब मैंने ना अपना सिर ही बैग के अंदर ही घुसा दिया, लेकिन उससे भी ना ठंड में कोई फ़र्क नहीं पड़ा क्योंकि मैं ऊपर से लेकर नीचे तक पूरा गीला हो गया था। मैं अभी भी ना उस टाइम के बारे में सोचता हूँ ना तो मेरे रोंगड़े खड़े हो जाते हैं, क्योंकि मेरी हालत इतनी खराब थी ना कि मेरे को नहीं लगता था मैं अपने ग्रुप से वापस मिलूँगा। मैं लिटरली रो रहा था और मुझमें ना बिल्कुल भी हिम्मत नहीं थी आगे पीछे जाने की। तो मैं बस ऊपर वाले से दुआ कर रहा था और चिल्ला रहा था कि कोई मेरी बात सुने। और तभी किसी लड़की की आवाज़ आई कि कौन है। भाई लड़की की आवाज़ सुन के तो मैं ज़्यादा ही डर गया, क्योंकि सीधी सी बात है उतनी रात को वहाँ से लड़की क्या कर रही होती। मुझे सच में लगा था कोई भूत या तो जिन होगा, लेकिन जब वो मेरे सामने आई तो मेरी जान में जान आई, क्योंकि वो पहाड़ों पे रहने वाली गुज्जर थी। गुज्जर वही होते हैं जो भेड़ बकरियाँ पहाड़ों पे पालते हैं। उसके साथ कोई अंकल भी था और।
और उसने मेरी हालत देखकर पूछा, बेटा क्या हुआ? मैं ना ढंग से बात ही नहीं कर पा रहा था क्योंकि मेरा मुंह पूरा ठंडा हो गया था। फिर कुछ करके मैंने उसको बोल दिया कि मेरा ग्रुप था और मैं उनसे भटक गया। उस अंकल ने मेरे को अपने साथ नीचे लिया और वहां पे उनका मिट्टी वाला घर था। वो घर देख के ना कसम से मेरे को फाइव स्टार होटल्स भी भूल गए, क्योंकि वहां पे ना आग जल रही थी। मैंने अपना जूता निकाला और जैकेट निकाला और अंदर गया। कसम से ना उस दिन मेरे को पता चला जो गरीब होते हैं ना उनका दिल सबसे बड़ा होता है। उस आंटी ने उतनी रात को मेरे को चाय दी और मेरे को कंबल भी दिया और मैं वहीं पे आग के पास अपने कपड़े सुखाने लग गया। मैं आज भी ये चीज सोचता हूँ कि अगर उस दिन वो लोग मेरी आवाज नहीं सुनते ना, मैं वहीं पे ठंड से मर भी गया होता। उसके बाद कुछ ही घंटों में सुबह हो गई और बाहर से मुझे मेरे भाई की आवाज सुनाई दी। उस आंटी ने ही बोला शायद तुम्हें कोई ढूंढ रहा है। मैं बाहर निकला और मैंने देखा वो सच में मेरा भाई ही था। मैंने दौड़ते दौड़ते उसको हग किया और एकदम रोने लग गया। मैं ऐसे रो रहा था ना जैसे कोई बच्चा था। और फिर मैंने उसको सारी बातें बताई कि कैसे इन लोगों ने मेरी जान बचाई। भाई ने उनको पचास बार thank you बोला। मैंने उस अंकल आंटी को पैसे दिए लेकिन उन्होंने लिए नहीं। और जाते जाते भी इतनी सारी दुआएं मेरे को की ना कि जैसे वो लोग मेरे कोई अपने थे। मैंने भाई को बोला कि मेरे को ढूंढने में इतना टाइम क्यों लगा, तो उन्होंने बोला सिर्फ मेरा कजन और वो पूरी रात मेरे को ढूंढ रहे थे और बाकी मेरे सारे दोस्त आराम से सो रहे थे। मैंने कहा भाई मेरा BESTFRIEND भी सो रहा था क्या? तो उन्होंने बोला उसको तो घंटा फर्क नहीं पड़ा, वो तो कल शाम को ही सो गया था। ये सुनकर मेरा दिल पूरा टूट गया, क्योंकि जिस दोस्त के लिए मैं अपनी जान भी दे सकता था वो मुझे इतनी खतरनाक जगह पे ढूंढने भी नहीं आया। और उस दिन मेरे को पता चला कि एक दोस्त और एक भाई में क्या फर्क होता है। और फिर पांच दिन बाद वो पूरा ट्रैक कंप्लीट हुआ, लेकिन मेरी उन सबके साथ दोस्ती हमेशा के लिए खत्म हो गई, क्योंकि ऐसे दोस्तों का फायदा ही क्या जिनको आपके जीने या मरने से फर्क ही ना पड़े। फिर कॉलेज में भी बहुत दोस्त मिले लेकिन सब मतलबी, और इसीलिए मैं अब नकली लोगों से दूर ही रहता हूँ। और आप सबको भी एक एडवाइस दूंगा कि हमेशा दोस्त सोच समझ कर ही बनाना। तो यही था स्टोरी टाइम वीडियो में, और अगर आप चाहते हो कि आगे और ऐसे स्टोरी टाइम वीडियोस आए तो इस वीडियो पे लाइक टारगेट है एक लाख लाइक का, कंप्लीट करा दोगे तो आगे भी और ऐसे मजेदार स्टोरी टाइम्स आएंगे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा प्लीज लाइक कर देना इस वीडियो पे, एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। Bye bye, I love you all.